नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Tilak और स्वागत है आप सभी का gtt technology channel पे। तो गाइस, अगर आपका भी बजट कम है और आप एक ऐसी बाइक लेना चाहते हो जो लो मेंटेनेंस हो, अच्छी Mileage दे, इंजन पावरफुल हो, सेफ्टी हो और सबसे अच्छी बात कि वो दिखने में अच्छी लगे, तो Honda Shine 125 आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है। टोटल पाँच कलर और दो वेरिएंट के साथ ये बाइक आती है। अभी जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो ये इसका डिस्क टॉप वाला वेरिएंट। क्या क्या features आपको मिलते हैं, Mileage कितना देती है, Top Speed कितने तक जाती है, डिटेल में ऑन रोड कीमत क्या है, ये सारी जानकारी मैं आपको आज के इस Video में देने वाला हूँ। तो Video को लास्ट तक पूरा देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके फ्यूल टैंक से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Honda की आपको बैजिंग देखने को मिल जाती है थ्री डी में क्रोम के फिनिश के साथ। थ्री टोन कलर के यहाँ पे आपको ग्राफिक्स दिए गए हैं। ऊपर में आप देख सकते हो ग्लॉसी फिनिश मिल जाता है। ई ट्वेंटी की आप स्टिकर वर्क देख सकते हो। फ्यूल टैंक कैप यहाँ पे आपको दिया गया है। दस दशमलव पाँच लीटर की आपको कैपेसिटी मिल जाती है। मीडियम सॉफ्ट टाइप के यहाँ पे आपको इसके क्लच दिए गए। इंटीग्रेटेड पासिंग और अपर डिपर की स्विच दी गई। नीचे में आपको टर्न इंडिकेटर और यहाँ पे आपको हॉर्न का स्विच देखने को मिलता है। वारंट इस बाइक में आपको देखने को नहीं मिलते हैं। कुछ इस तरह का यहाँ पे आपको हैंडल बार दिया गया है, जिसके सेंटर में आप देख सकते हो Honda की आपको बैजिंग मिल जाती है। दूसरी ओर यहाँ पे आपको रेड कलर का इंजन किल और सेल्फ स्टार्ट का स्विच मिलता है। फुल्ली एनालॉग टाइप के यहाँ पे आपको मीटर कंसोल मिल जाते हैं। स्पीडोमीटर देख सकते हो, इकोनॉमी जोन के साथ आपको मिलता है। ओडोमीटर यहाँ पे आप देख सकते हो। सेंटर में आपको टर्न इंडिकेटर, मेन हेडलाइट की आपको वार्निंग मिल जाती है। यहाँ पे आपको फ्यूल गज दिया गया है। इसके साथ साथ गियर न्यूट्रल की वार्निंग, चेक इंजन की लाइट और यहाँ पे आपको साइड स्टैंड की वार्निंग लाइट मिल जाती है। नेक्स्ट अगर बात करें इसके सीट कंफर्ट की, तो यहाँ पे आप देख सकते हो सिंगल सीट के साथ ये बाइक आती है। कुशन आपको मीडियम सॉफ्ट टाइप का दिया गया है। सीट देख सकते हो काफ़ी वाइड आपको मिल जाता है। 791 mm की आपको हाइट मिल जाती है और सीट कॉल पे यहाँ पे आपको साइन की स्टिकर वर्क दी गई है। नीचे साइड में भी यहाँ पे आप देख सकते हो ड्यूअल टोन कलर के आपको ग्राफिक्स मिल जाते हैं। सीट लॉकर यहाँ पे आपको दिया गया है। सिंगल पीस का यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल मिल जाता है ग्लॉसी फिनिश के साथ में। और लेडी प्लेन सेफ्टी के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लैक कलर का आपको साड़ी गार्ड मिलता है। रियर वाले सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पे आपको हाइड्रोलिक टाइप के फुल्ली एडजस्टेबल वाले सस्पेंशन दिए गए हैं, जिससे कि आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। फाइबर का आपको फुल चैन सेट की कवर मिल जाती है और बॉक्स वाले यहाँ पे आपको स्विंग आर्म दिए गए हैं, जिसपे आपको लिखा मिल जाता है कि टायर प्रेशर कितना रखना है। पिलियन का एडजस्टेबल फुट पैक देख सकते हो और साइड पैनल पे आपको 125 की स्टिकर वर्क मिल जाती है। क्रोम के यहाँ पे आप ट्रीटमेंट देख सकते हो और फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। राइडर का यहाँ पे आपको नॉन एडजस्टेबल फुटरेस्ट देखने को मिलता है। साइड स्टैंड कटअप जैसे आपको features मिल जाते हैं। यहाँ पे आप इसका सेंटर स्टैंड भी देख सकते हो। इंजन पे आपको Honda की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है।
सिंगल पीस हॉर्न के साथ ये बाइक आती है। इंजन और पावर की बात करें दोस्तों तो इस बाइक में आपको मिलता है एक सौ तेईस दशमलव नौ चार सीसी का air cool four stroke two valve B S six F I engine. ये इंजन मैक्सिमम पावर जनरेट करता है दस दशमलव सात चार पी एस का पचहत्तर सौ आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है ग्यारह एन एम का छः हज़ार आर पी एम पे और टॉप स्पीड आपको 100 से 105 किलोमीटर पर आवर के आसपास का मिल जाता है। और दोस्तों जैसा कि ये और एस पी वन ट्वेंटी फाइव दोनों ही माइलेज के लिए जानी जाती है, तो दोनों ही बाइक में आपको 60 से पैंसठ के एम पी एल की माइलेज आसानी से मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट अब इंजन के बाद बात करते हैं इसके फ्रंट के व्यू की। तो यहाँ से आप इस बाइक का पूरा फ्रंट का व्यू देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको मिल जाता है। ग्लॉसी ब्लैक कलर फिनिश के साथ यहाँ पे आपको उसका फ्रंट वाला वाइजर दिया गया है, जिसके ऊपर आप देख सकते हो Honda की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है। काफ़ी खूबसूरत यहाँ पे आपको क्रोम के ट्रीटमेंट मिल जाते हैं, जो कि इस बाइक के लुक को काफ़ी प्रीमियम बनाती है। साइड में आपको ड्यूअल टोन कलर के ग्राफिक्स दिए गए हैं और फुल्ली फ्लेक्सिबल यहाँ पे आपको बल्ब के टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं। Multi reflector halogen headlamp setup आपको मिल जाता है लो बीम और हाई बीम के साथ। ग्लॉसी फिनिश के साथ यहाँ पे आपको उसका फ्रंट वाला मडगार्ड मिल जाता है, जिसकी बिल्ड क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। सामने से यहाँ पे आप हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट लगाने की जगह देख सकते हो और टेलीस्कोपिक टाइप के आपको सस्पेंशन दिए गए हैं, जिसके दोनों ओर कंपनी ने यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर प्रोवाइड कराया है। 240 mm डायमीटर के आपको डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं, जैसा कि ये डिस्क ब्रेक वाला वेरिएंट है। निसिम का यहाँ पे आप कैलिपर देख सकते हो और टायर यहाँ पे आप देख सकते हो अस्सी सौ अठारह का आपको दिया गया है। अठारह इंचेस का यहाँ पे आपको ब्लैक कलर का एलॉय देखने को मिल जाता है। इस साइड से भी दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो फ्यूल टैंक पे आपको Honda की बैजिंग मिल जाती है थ्री डी में। नीचे साइड में यहाँ पे आप इसका किक लीवर देख सकते हो, राइडर का आपको नॉन एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है। ब्रेक पैड यहाँ पे आप देख सकते हो, इंजन पे आपको Honda की ब्रांडिंग दी गई है, इंजन ऑयल कैप यहाँ पे आप देख सकते हो। ऊपर में यहाँ पे आप स्पार्क प्लग देख सकते हो, कैटलिटिक कन्वर्टर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है और एक सौ बासठ एम एम के आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाते हैं। बाकी अगर इसके पीछे साइड की ओर चले दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हो पिलियन का आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है। इसके साथ साथ एग्जॉस्ट यहाँ पे आपको सेम एस पी वन ट्वेंटी फाइव वाला ही देखने को मिलता है। ऊपर में आप देख सकते हो क्रोम की ट्रीटमेंट मिल जाती है, एक सौ तीस एम एम के आपको ड्रम ब्रेक दिए गए हैं। इस साइड से भी आपको सीट कॉल पे साइन लिखा मिल जाता है और नीचे में आप ई एस पी की स्टिकर वर्क देख सकते हो, जैसा कि ये बाइक ई एस पी टेक्नोलॉजी के साथ आती है। पीछे की ओर चले तो यहाँ से आप इस बाइक का पूरा रेयर प्रोफाइल देख सकते हो, कुछ इस तरह का यहाँ पे आपको दिया गया है। बल्ब के यहाँ पे आपको टेल लाइट देखने को मिल जाते हैं और ऊपर में देख सकते हो Honda की आपको स्टिकर वर्क दी गई है। नंबर प्लेट लगाने की यहाँ पे आपको जगह मिल जाती है, रिफ्लेक्टर देख सकते हो और बल्ब वाले आपको फुल्ली फ्लेक्सिबल टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं, जिसकी बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे आप देख सकते हो। बाय the way अगर आपका बाइक गिरता भी है तो टूटने का खतरा बिल्कुल कम रहता है। रेयर वाले मड गार्ड को भी यहाँ पे आप देख सकते हो, कंपनी ने इसे काफ़ी फ्लेक्सिबल दिया है। बाय the way अगर आपके बाइक को पीछे से कोई टच भी करता है तो टूटने का खतरा बिल्कुल कम रहता है। रेयर में भी आपको अस्सी सौ अठारह का ट्यूबलेस टायर दिया गया है। तो चलिए गाइस फाइनली अब बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की। तो जो 2024 में अभी इसकी एक शोरूम कीमत निकल के आ रही है वो है eighty three thousand one hundred rupees और ऑन रोड कीमत पड़ने वाली है ninety seven thousand eight hundred thirty four rupees. ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है Prashant Motors, Kalambagh road, Lenin Chowk, Muzaffarpur स्थित शोरूम में। यहाँ पे आप विजिट कर सकते हो, Honda के किसी बाइक या स्कूटी का टेस्ट ड्राइव ले सकते हो। इसके अलावा आप फाइनेंस से संबंधित भी कोई जानकारी चाहते हो तो स्क्रीन पे दिए एच डी एफ सी नंबर पे कॉल कर सकते हो। अगर आप भी अपने सिटी के On road price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और gtt technology channel को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।